सुप्रभात। बच्चों, आज मैं आपके पाठ्य पुस्तक के चतुर्थ पाठ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के विषय में कुछ बताऊंगी। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हमारे देश के पहले राष्ट्रपति थे। वे बहुत ही सरल और सहज व्यक्ति थे। राष्ट्रपति के सर्वोच्च पद पर भी आसीन होते हुए उन्होंने अपना जीवन बहुत सादगीपूर्ण निभाया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने अपने जीवन के उद्देश्य को स्पष्ट करते हुए कहा था कि मानव जीवन का कोई ठिकाना नहीं है, इसलिए समय का अच्छा उपयोग होना चाहिए। मैं अपने जीवन का यही उद्देश्य मानता हूँ कि यदि मुझसे किसी का भला न हो तो न हो, ईश्वर न करे किसी का मेरे द्वारा बुरा हो। कितना विशाल हृदय था राजेंद्र बाबू का। उन्होंने आजीवन सबका भला ही किया, इसलिए वे अजात शत्रु भी कहलाए। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म जीरादेई गांव में तीन दिसंबर सन अठारह सौ चौरासी को हुआ। यह गांव बिहार के सीवान जिले में है। उनके पिता मुंशी महादेव सहाय धार्मिक प्रकृति के सरल व्यक्ति थे। वे परिवार में सबसे छोटे थे। तो उनका विवाह बारह वर्ष की उम्र में राजवंशी देवी से हुआ। कोलकाता विश्वविद्यालय में सन 1902 में मैट्रिक, सन 1906 में बीए की उपाधि उन्होंने प्राप्त की। वे बचपन से ही प्रतिभावान विद्यार्थी थे और वे सदा ही प्रथम आए। बिहार के चंपारण क्षेत्र में किसान नील की खेती करते थे। अंग्रेज जमींदार उन पर अत्याचार करते थे। महात्मा गांधी सन 1917 में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के साथ चंपारण गए। अंग्रेजों ने उनकी बातों पर ध्यान न दिया। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह किया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने अंग्रेजों के अत्याचारों की विस्तृत रिपोर्ट तैयार करके गवर्नर को भेजी। चंपारण के किसान एकजुट होकर गांधी जी के सत्याग्रह में शामिल हो गए। अंग्रेजी सरकार को गांधी जी की मांगे माननी पड़ी और भारत भूमि पर यह महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह आंदोलन था। इसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने प्रमुख भूमिका निभाई। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए प्रत्येक आंदोलनों में सक्रिय भाग लिया। उनके मन में हिंदी भाषा साहित्य के प्रति अटूट श्रद्धा थी। वे सन 1912 में हिंदी साहित्य सम्मेलन के कोलकाता अधिवेशन में स्वागत समिति के सचिव बने। सन 1924 में वे अखिल भारतीय हिंदी साहित्य सम्मेलन के काकीनाडा अधिवेशन के अध्यक्ष बने। उन्होंने सन 1927 के संयुक्त प्रांतीय हिंदी साहित्य सम्मेलन की अध्यक्षता की। वे सन 1936 के नागपुर हिंदी साहित्य सम्मेलन के भी अध्यक्ष बने। इससे उनके हिंदी प्रेम की झलक मिलती है। महात्मा गांधी ने 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन चलाया। तब देश के सभी प्रमुख नेताओं को गिरफ़्तार कर लिया गया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 9 अगस्त 1942 को गिरफ़्तार करके 15 जून सन 1945 तक पटना की बांकीपुर जेल में रखा गया। इन वर्षों में उन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी। इसमें स्वतंत्रता आंदोलन का विस्तृत वर्णन हुआ है। राजेंद्र प्रसाद का मन राजेंद्र प्रसाद के मन में हिंदी भाषा के प्रति विशेष लगाव था। इसके साथ ही वे अन्य भाषाओं का भी सम्मान करते थे। बाल्यकाल में उन्होंने उर्दू का अध्ययन भी किया था। उन्होंने कोलकाता विश्वविद्यालय से बीए में विशेष अनुमति लेकर हिंदी की परीक्षा दी और वे प्रथम आए। उनका विचार था कि अंग्रेज़ी द्वारा शिक्षा दिए जाने की स्वतंत्रता अपूर्ण रहेगी। संविधान में हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने के लिए उन्होंने अथक प्रयास किया। उनके प्रयासों से 14 दिसंबर सन उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान में हिंदी को राजभाषा स्वीकृत किया गया। हिंदी भाषा के प्रति उनका प्रेम इसी बात से प्रकट होता है कि उन्होंने अपनी आत्मकथा हिंदी में ही लिखी है। एक बार एक ग्रामीण भारतीय उनसे राष्ट्रपति भवन मिलने पहुँचा और बहुत देर तक उनसे बात की। उनकी सादगी और सरलता को देखकर ग्रामीण उन्हें पहचान नहीं सका और अधिकारी से राष्ट्रपति महोदय से मिलने का अनुरोध किया। तब राष्ट्रपति मुस्कुरा उठे। जब ग्रामीण को पता चला कि वह जिस व्यक्ति से बात कर रहा था, वही राजेंद्र प्रसाद हैं तो उसने उनके पैर छू लिए। ऐसे सरल, सहज और संत स्वभाव के थे हमारे डॉक्टर राजेंद्र बाबू। बच्चों, डॉक्टर राजेंद्र बाबू के बारे में मैंने आपको कुछ जानकारियाँ दी। अब इनसे जुड़े कुछ प्रश्न आपसे पूछती हूँ। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने राष्ट्रपति पद को कैसे गौरवान्वित किया? दूसरा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अपने जीवन का क्या उद्देश्य मानते थे? तीसरा प्रश्न होगा कि राजेंद्र बाबू ने कहाँ से शिक्षा ग्रहण की थी? चौथा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अजात शत्रु क्यों कहलाते थे? चौथा, पांचवा, आप कैसे कह सकते हैं कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हिंदी प्रेमी थे? और आप इन प्रश्नों के उत्तर अपने उत्तर पुस्तिका में ज़रूर लिख लें। धन्यवाद।